नमस्कार, आज हम चर्चा कर रहे हैं राजनीति शास्त्र के बारे में। राजनीति क्या है? क्या जो आज चल रही है वो है? क्या राजनीति का प्राचीन रूप यही था? क्या प्राचीन राजनीतिक विचारकों के यही सिद्धांत थे? तो हम राजनीति शास्त्र के इन्हीं गहराइयों के बारे में आज चर्चा करेंगे और शुरुआत करते हैं प्राचीन भारतीय राजनीतिक विचारकों और उनके सिद्धांतों के बारे में। और उसकी शुरुआत हम करते हैं, जैसा कि आप जानते हैं, कौटिल्य से। दोस्तों, कौटिल्य के बचपन का नाम विष्णुगुप्त था तथा वे चाणक्य नामक ब्राह्मण के पुत्र थे, इसलिए उन्हें चाणक्य के नाम से भी संबोधित किया जाता है। हमारे समकक्ष कौटिल्य के संबंध में जो भी ऐतिहासिक तथ्य, सूचनाएं एवं जानकारियां उपलब्ध हैं, उनके द्वारा यह प्रमाणित होता है कि कौटिल्य मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त के प्रधानमंत्री तथा विशेष सलाहकार थे। कौटिल्य के अर्थशास्त्र की जानकारी वर्ष 1905 में उस समय हुई जब तंजौर के एक ब्राह्मण ने इसकी हस्तलिखित एक पांडुलिपि मैसूर राज्य के प्राच्य पुस्तकालय को भेंट की। इन पांडुलिपियों को एक ग्रंथ के रूप में 1909 में प्रकाशित किया गया। कौटिल्य के इस ग्रंथ या अर्थशास्त्र में 15 अधिकरण, 180 प्रकरण, 150 अध्याय और 6000 श्लोक हैं। मित्रों, राजनीतिक विचार क्या था कि कौटिल्य का अर्थशास्त्र मूलतः राजनैतिक ग्रंथ है। इसमें समस्त राजनीतिक विचारों को समाहित किया गया है। अर्थशास्त्र में उल्लेखित राजनीतिक विचारों का अब हम अगले वीडियो में विस्तृत जानकारी प्रदान करेंगे।